केंद्रीय कैबिनेट ने आज पेस्टिसाइड मैनेजमेंट बिल 2020 और मेजर पोर्ट अथॉरिटी बिल 2020 को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा अपने एक और महत्वपूर्ण फैसले में कैबिनेट ने इनकम टैक्स से जुड़े विवाद से विश्वास स्कीम को भी मंजूरी दे दी है।
प्रधानमंत्री Narendra modi की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में आज कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। इसमें किसानों से जुड़े नए पेस्टिसाइड कानून के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई। इसके अलावा मेजर पोर्ट अथॉरिटी कानून को भी मंजूरी दे दी गई। साथ ही तीन जनरल इंश्योरेंस कंपनी के पैकेज को भी केंद्रीय कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। प्रधानमंत्री Narendra modi की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में आज कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। इसमें केंद्रीय कैबिनेट ने मेजर पोर्ट अथॉरिटी बिल को मंजूरी दे दी। इसके अलावा किसानों से जुड़े पेस्टिसाइड मैनेजमेंट बिल 2020 को भी मंजूरी दे दी गई। साथ ही सरकार ने कर विवाद से जुड़े विवाद से विश्वास स्कीम को भी मंजूरी दे दी। इसके अलावा केंद्रीय कैबिनेट ने तीन जनरल इंश्योरेंस कंपनियों के विलय को मंजूरी देते हुए पैकेज का भी ऐलान कर दिया। केंद्रीय कैबिनेट में पारित महत्वपूर्ण पेस्टिसाइड मैनेजमेंट बिल 2020 को मंजूरी मिल गई है। अब इस बिल को संसद में पास कराया जाएगा। इससे किसानों को बड़ी राहत मिलेगी। अब कंपनियां किसानों को कीटनाशक मनमानी कीमत पर नहीं बेच पाएंगे। मौजूदा कानून में कीटनाशकों के केवल विनिर्माण, बिक्री, आयात, परिवहन, उपयोग और वितरण को कवर किया गया है। प्रस्तावित कानून में निर्यात, पैकेजिंग, लेबलिंग, मूल्य निर्धारण, भंडारण, विज्ञापनों को भी रेगुलेट किया जाएगा।
आज कैबिनेट के बैठक में अहम फैसले जो लिए हैं उसमें किसानों के लिए और एक कल्याणकारी काम हो रहा है। आपको पता है कीटनाशक बिल, पेस्टिसाइड मैनेजमेंट बिल, ये 2008 में आया था। उस पर बहुत चर्चा हुई, लेकिन वो संसद से पास नहीं हो पाया आगे। इसलिए उस बिल को विड्रॉ करते हुए जो उस समय बहुत चर्चा हुई थी और जो सारे सुझाव आए थे, खासकर स्टैंडिंग कमेटी के जो सुझाव थे, उन सुझावों पर विचार करके नए रूप में ये पेस्टिसाइड मैनेजमेंट बिल 2020 लाने का फैसला किया है। और इसमें मूल मुद्दा है कि किसान को सुरक्षित एवं प्रभावी कीटनाशक मिले। बजट में विवाद से विश्वास ये नया स्कीम लाया जिसका देश भर में स्वागत हुआ। उसके बाद वित्त मंत्री की सभी संबंधितों के साथ संवाद भी हुआ, उनसे राय परामर्श भी हुई और उसके बाद कुछ संशोधन किए हैं।
जो आज कैबिनेट ने उसको मंजूरी दी है।
दरअसल सरकार लंबे समय से कीटनाशक अधिनियम को बदलने की योजना बना रही थी। इसके पीछे सरकार का मकसद कृषि रसायनों की कीमतें सस्ती कराना और आसानी से किसानों को उपलब्ध कराना है। इसके अलावा केंद्रीय कैबिनेट ने अपने एक और महत्वपूर्ण फैसले में मेजर पोर्ट अथॉरिटी बिल 2020 को मंजूरी दे दी। इससे 11 पोर्ट ट्रस्ट अथॉरिटी में बदल जाएंगे। ये अथॉरिटी अपनी मर्जी से टेरिफ फिक्स कर सकेगी। कैबिनेट से बिल को मंजूरी मिलने के बाद अब इसे संसद में पेश किया जाएगा। इसी के साथ केंद्र सरकार ने विवाद से विश्वास स्कीम का दायरा बढ़ाने का भी निर्णय लिया है। इनकम टैक्स से जुड़े विवाद सुलझाने के लिए शुरू की गई विवाद से विश्वास स्कीम का दायरा बढ़ाया गया है। संसद के बजट के दूसरे चरण में डायरेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास बिल 2020 पारित होगा। बजट सत्र का दूसरा चरण 2 मार्च से शुरू होगा। विवाद से विश्वास स्कीम के तहत संशोधन मंजूर किए गए हैं। 31 मार्च तक विवाद सुलझाने पर जुर्माना नहीं लगेगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पिछले हफ्ते लोकसभा में बिल पेश किया था, जिसमें देश में 9.32 लाख करोड़ रुपए से जुड़े कर विवाद के मामले के समाधान का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा केंद्रीय कैबिनेट ने तीन जनरल इंश्योरेंस कंपनियों के मर्जर के लिए पूंजी देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जिसके लिए फिलहाल 2500 करोड़ रुपए के पैकेज को मंजूरी दी गई है। इसी के साथ केंद्रीय कैबिनेट ने श्रीलंका के साथ इनकम टैक्स के उल्लंघन रोकने के लिए मौजूदा करार में बदलाव को भी मंजूरी दे दी है। जाहिर है संसद का बजट सत्र चल रहा है और दूसरा चरण 2 मार्च से शुरू होना है। इससे पहले केंद्र सरकार आधारभूत ढांचे को मजबूत करने, निवेश को बढ़ाने और इसके अलावा किसानों से जुड़े मुद्दों को एड्रेस करती नजर आ रही है। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज, दिल्ली।